हलो फ्रेंज मैं हूँ आपके साथ यासमीन विकी कौशल की फिल्म उरी दसर्जिकल स्ट्राइक को रिलीज हुए तीन हफ़ते पूरे हो चुके हैं फिल्म लगातार वॉक्स आफिस पर रेकॉर्ड तोड कमाई कर रही है साथ ही इस फिल्म ने सल्मान से लेकर शारुक, अक्षे से लेकर रन्मीर कपूर तक की कई रिकॉर्ड स्टोर डाले है बता दी कि फिल्म ने अब तक डुमेस्टिक बॉक्स आफिस पर 174 करोड 83 लाग की कमाई कर ली है जिस तरह से ये फिल्म कमाई कर रही है उसे साब से देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि ये फिल्म जल्दी 200 करोड का अकड़ा बड़े ही आसानी से पार कर लेगी अब बात करें फिल्म के बजट की तो फिल्म का बजट लगभग 42 करोड है बताने कि उरी ने सिफ 10 दिनों में 108 करोड 90 लाग रुपे की कमाई कर ली थी इसे के साथ उरी कम बजट की फिल्मों में सबसे तेज 100 करोड कमाने वाली फिल्म भी बन गई है अगर आप पिछले साल रिलीज हुई कम बजट की फिल्मों से उरी की तुलना करें तो सोनू की टीटू की स्वीटी को 100 करोड तक पहुँशने में 25 दिन बधाईयो और राजी को 17 दिन और स्त्री को 16 दिन का समय लगा था लेकिन उरी ने इन सभी को पीछे छोड़ दिया है बता दे कि जम्मू कश्मीर के उरी में हुए आतंकी हमले के बाद भारतिय फौज की तरफ से पाकिस्तान की सीमा में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक्स करने की कहानी पर दी ये फिल्म बेस्ट है फिल्म में विकी कोशल के अलावा यामी गौतम, मोहित रहना और परेश्रावल भी इंपोर्टेंट रोल में है वैसे अगर आपने अभी तक ये फिल्म नहीं देखी है तो अभी जाकर देखे और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये फिल्म कैसी लगी आज की स्क्रीनिंग आर्मी वालों के लिए रखी गई है हुआरी फिल्म आर्मी वालों के लिए बनी गई है तो उने की लिए ट्रिब्यूट है तो खुशी होती है कि वो अब देखने आ रहे हैं यह हमारा लिट्मस टेस्त है अधित्य शुरुवात से ही कहते हैं कि यह सिर्फ ओडियंस के लिए ही नहीं यह एक एसी फिल्म हो कि आर्मी भी जब देखे तो उन्हें फख्र फशुब महसूस हो उन्हें लगे कि एक फिल्म बनी है जो उनकी जिंदगी को अथेंटिसिटी के साथ दिखा रही है तो हमारी तरफ से एक छोड़ी कोशिश है और रिबूट है और वी रिली हवा फिंगर स्क्रॉस कि उन्हों को एक फिल्म पसंद आती है यह भी आपके कहना चाहूं कि बहुत बहुत एक अच्छे नोट पर शुरुवात हुई है जिस तरह के मैसेज़ आ रहे हैं लोग ट्वीट पढ से रहे है यामी से अरहा है बहुत-bहुत खुशी होँ है तब बहुत गर्म नहीं हो रहे है और आज हम ठोलर है को ऐ है achen सपर्स के grammy वण्द बया और आपके यह घूँरुयां अत्टीयों की डॉट मेरा लग रहे है बहुत बड़ा वैलिडेशन होता ही है, बहुत खुनपसीना गया है वो अचीव करने के लिए, तो बहुत अच्छा लगता है, बाकी दो कुछ नहीं हमारी तरफ से एक छोटा सा थैंक्यू ही है उनकी एफर्ट को लेकर, और जितनी भी हम इस फिल्म में दिखा पाएंगे, श हाँ, बिलकुल लगता हूँ, सबस्वादा खुशी होती है फिल्म के राइटर दिरेक्टर के लिए, क्योंकि वहां से महनत शुरू होती है, अगर ये सोचते ही नहीं, अगर ये रिसर्च करते ही नहीं, अगर वो जनतु जाहत करते ही नहीं, अकेले तब तो कोई टीम भी रिसर्च के दौरान, अगर ये वो नहीं करते ही, तो आज हमें ये मौका नहीं मिलता, तो थांकेया अधित्या, वो सारी महनत करने के लिए। और जो भी फल आएगा वो इनी का है। यही कहना चाहूँँगगी, आप कुछ कहना चाहते हैं। अच्छी वी शुट बी थांकिंग इंडिनामी बिकास सर्जिकल स्राइक वा तभी ए फिल्म हो नहीं होता तो शाइज ए फिल्म ही नहीं हो पाती है जब फिल्म बन रही थी? जब फिल्म बन रही थी? तो बड़ी excitement थी, जानने के लिए इस देश का नागरिक होने के नाते बड़ी excitement थी कि अच्छा हुआ क्या था ? असलिएत में क्या हुआ था ? कैसे हुआ था ? प्लैनिंग कैसे हुई थी ? किसे किया गया यह तो सब को पता है कि बहां से यह मिशन ऐसा था कि जहां से देश का हर जवान जो गया था इस मिशन पर उन्हों नहीं किया था तो वह कैसे गया था बड़ी जानने की रुची थी जब स्क्रिप्ट पढ़ा तो और भी एक्साइटमेंट आगे कि अब मैं किसक जब दुनिया को बढ़ा लगे क्या हुआ है और जो इनर्जी अब कंट्रोल नहीं होगा है जो जो मेरा चपर फाट जुका है तो यारन आफिल वेरी ब्लेस्ट कि इस फिल का हिस्सा बनने का मौका मिला और जब अब जो इनिशल रेक्शन भी आ रहा है लोगों का बहुत प इंडस्ट्री के उधार के लिए थी और हमारी तरफ से कि हम क्या योगदान कर सकते हैं अगर उन्हें फिल्म इंडस्ट्री की कभी किसी चीज की किसी कौस के लिए जरुरत हो तो कुछ-कुछ मुद्दे डिसकास हुए दोनों पाटिस के उधार के लिए और उसके उस पे ड कि गई है वो धीरे-दीरे जैसे सही समय आता जाएगा उस पर बार में तो सभी को पाफी मिले हैं लेकि आज क्या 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 आप लोगों से मिल गया कि जब हम उत्रे गाडी से और आप ही ने पूछ लिया हाओ इस जोश तो वहीं जोश थोड़ा उपर ह हो गया हमारा तो थैंक्यू सो मुच और खास शुक्री आप सब का प्रमोशन बहुत महनत का काम होता है एक्टरों के लिए और कैमेरा के पीछे जो आप लोगों उनके लिए भी आप हमारे हमें फॉलो करते रहते हैं और यहां से वहां महां से वहां कोई टाइम का ठिकाना पहले बहुत बहुत शुक्री है और अच्छा रियाक्शन है अभी शुरुआत ही हुई है पता नहीं देखते हैं कैसा चलता है तो सेम पता था कि एक ऐसी अच्छी फिल्म का हिस्सा बनने जा रहे है एक जो बहुत ही सचाय है बहुत ही ऑनिस्टी के साथ ऐसी इंटेंशन क के साथ बन रही है तो यह ज़रूर पता था कि एक बहुत ही अच्छी डिरेक्टर के साथ काम करने को मिल रहा है वो जो सबसे जादा बता और अच्टर मेरे लिए बहुत ज़रूरी है और उसके बाद अब जब हम यहां पर हैं वह भी आ सिटिंग ऑल फस तोगेदर रिलीस क कि जैसे हम यह भी आम्य कीश्टर के लिए उनको बहुत पसंद आई हमेने भी हम यह घ日本 बहुत आज़ रहा है जब हो कहरे हैं कि आप सब कहानी बहुत बलीविबल है बहुत अच्छी बहुत अचिपि नहें सबनी है सब ने बहुत अच्छा काम किया तो जो ए इस सब ऑन से मैं यूजुली बाहर ज्यादा नहीं निकलता हूँ बट क्योंकि ये इंडियन आर्मी के लिए स्क्रीनिंग थी तो इसके तो मुझे आ नहीं था ये कितनी बड़ी बात है मैं आपको बतानी सेकता हूँ कि अधिया धर और, अंधेरी में रहते हैं मेरे घर के बगल में बिलकुल अधित्य अधर कभी घर से बाहर ने निलते हूँ उनका बस चलता है पूरी फिल्म वो बहुत पर शूट कर लिए चार दो डिविटरीन में अधेर हूए हैं मेट नहीं क्या मानते हैं उनका कॉल है उनका देश है इतनी दूर यहां बैठके कुछ राय देना बस राय देने के लिए वो भी सही बात नहीं होती है वो अपने देश के उद्धार के लिए कुछ कर रहे है अगर उनको ठीक लगता है वो डिसिजिन्स ले उनके सिविलेंस के हत में जो लगता है जो भी डिसिजिन्स है वो ले और बाकी राय तो उनकी सिविलेंस की लेना जरूरी है हम क्यों वैटे वैटे यहां बहुत सही कंटेंट है और असली कहानिया जताते हैं जो इस देश में होता है जो इन परिवारों के यहां के जो परिवारे और ऐसे नहीं कि हम पह uhiki similar is जो हो चाहिं महाराष्टर की काहनिया भार आ आहर रही है लोग रेलेट कर रहे हैं हां यह यह तो मेरे महली कहानी है यह मेरे देश की कहानी है तो मुझे लग रहा है हम as a cinema सिफ Hindi cinema ही नी रिजनल cinema को भी बहुत पावर मिल रहा है और together इस देश का cinema बहुत सही तरीके से आगे बढ़ना है यही कहना चाहूंगे मैं तो हिस्सा हूं इस इस fraternity का मैं हाँ काम करती हैं इस हिंदी मैं बोलते हैं करम भूमी है तो आए यह वर्षिप इस रिस्पेक्ट इस रिस्पेक्ट अलॉट रहा है यह से विकी ने कहाँ बहुत अच्छा काम हो रहा है मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि I feel very blessed to be a part of Such a Film called URI जिस जिस कम डिपाइन करते हैं कि अच्छा कॉंटेंट एक अच्छा subject एक honest attempt और एक एक sense of purpose के साथ एक फिल्म जो चाहे हमारा कल्चर हो चाहे हमारा वर्क कुल्चर हो चाहे हमारी इंडनामी है जो कोर है हमारी देश का उन्हें दाश आता है So I think this is, this is in fact rather a very very good time And this question I feel is, it's regardless and irrespective of anybody, any country feels for whatever they feel is the best works for their country